28 अगस 2023 को चीन और पाकिस्तान के एर फोर्स ने संयुक तरूप से एक aerial drill को conduct किया था जिसका नाम रखा गया था शाहिन X और यह जो drill थी यह चीन के जियूंकवान और इंचुवान सिटे के North Western Region मायोजीत की गई थी और इसमें दोरोदेशों की एर फोर्स ने एक ही तरह के fighter jet को deploy किया था जो की था J-10CE और यह पहली बार था जब पाकिस्तान एर फोर्स के newly inducted J-10CE fighters किसी joint exercise का हिस्सा बने थे लेकिन आप सभी को ध्यान होगा कि जब भारत ने रफाल fighters खरीदे थे तो उसके बाद से जो मारा निकमा बडौसी है पाकिस्तान वो एकदम से panic mode में आ गया था फिर जिसके बाद उसने अपने एक मात्र मित्र, मित्र क्या का है ठेकेदार कहा देते हैं अपने एक मात्र ठेकेदार चीन को contact किया इस मामल पर मदद के लिए और चीन ने पाकिसान को offer किये J-10CE fighters जिनने पाकिसान एंडिन एर फोर्स के रफाल fighters के जवाब में emergency procurement के तहत किय newly inducted J-10CE fighters के बारे में भी बात करेंगे और साथे साथ इन्हें भारत के रफाल fighters से भी compare करेंगे कि ये दोनों fighters एक दूसरे के सामने कहां पर ठिकते हैं तो स्वागत है आप सभी का defense के answer इसके एक और बहुती fresh episode में so without wasting any time let's begin तो सबसे पहली बात J-10CE तो ये J-10 fighter का export variant है और इसमें जो E लगावा है इसमें E का मतलब भी export है और ये चीन के J-10A fighter का तीसरा improved variant है और इसके साथ एक बड़ा प्रशन ये उठता है कि पाकिस्तान ने इससे खरीदा क्यों तो देखिए जो ये J-10C fighter है ये 4.5 generation के category में आत गया और पाकिस्तान द्वारा paint किये गए 10th generation का में spaceship यानि कि JF-17 fighter की तुलना में कहीं ज्यादा powerful है जब 2020 में 5 Rafale fighters का पहला batch भारत की जमीन पर land हुआ था तो उससे में भले जो तेल है वो हमारे Rafale fighters में जलना था लेकिन जलने की बदबू है वो कहीं और से आ रही थी और प्रेड हो गया कि उसे भी अब नए fighters चाहिए जो कि भारत के Rafale fighters के सामने वो खड़े कर सके तो फिर उसने चीन से 30 J-10C fighters को खरीदनी की यूजना बनाई जो की emergency procurement की तहट लिये जाने थे जो कि शायद पाकिसान के authorities को यह भी लगा होगा कि जब Indian Air Force के Pilots में 21 जैसे aircraft के साथ उनके F-16 जैसे advanced fighter को गिरा सकते हैं तो फिर Rafale जैसे advanced fighters के साथ वो किस किस तरक के कारणा में कर सकते हैं वो तो उनकी सोच के पर हैं और फिर इसके बाद पाकिसान Air Force ने 11 March 2022 को चीन से J-10C fighters का पहला batch प्राप्त किया जिसमें 6 fighters शामिल थे अब चीन दावा तो भले यह गरता है कि जो J-10C fighter है वो उनका स्वधिसी तोरब बनाया गया fighter jet है लेकिन अगर आप इस aircraft के development history पर ध्यान देंगे तो आप इस बात को realize करेंगे कि चीन के इस J-10C fighter में जो tech लगा हुआ है तो वो असल में इसरेल और रशिया से लिया गया है तो इस लिए बात करते हैं इस J-10C fighter fighter के development की तो चीन के जो ही J-10 series के fighters हैं तो इनकी design और construction का जो कारिभार है वो चीन की Chengdu Aircraft Corporation यानि की CAC ने संभाला हुआ है इस aircraft का जो early development था वो काफी slow था लेकिन आज के समय में जो इस J-10 fighters हैं चीन के सबसे प्रसिद्ध homegrown fighter jets में आते हैं लेकिन इसी कई सारी reports भी हैं जो इस और कई ऐसे reports भी देखी गई हैं जिनमें यह दावा किये जाते हैं कि इस्रेयल ने अपने fourth generation fighter jet लवी से संबंदे classified information चीन की CEC के साथ share करी थी लवी इसरेयल का एक multi-role jet fighter program था जिसने 1980s के दोरान शुरू किया गया था और यह एक US funded program था और इसने 1986 में अपने पहली उडान भरी थी और इसके केवल तीनी prototypes बनाए गए गए थे और US वारा इस प्रोग्राम के लिए funding को suspend किया जाने के पास से यह जो प्रोग्राम था यह से इन fighter के भी कुछ tech शामिल है और उसी वजह से चीन के इस J-10 fighter के कुछ technology के जड़ें US से जुड़ी हुई है और इन technologies में खास सवर पर है avionics, advanced composite materials और flight control specifications और इसरेयल के design के जो influence है वो आपको J-10 के close couple Canada Delta configuration में भी देखने को मिलेगा और इसके अलवा J-10 का last size wing platform Canada और विंग क के बीच का distance तो असे कई सारे obvious difference है लवी और J-10 के बीच में हाला कि चीन लवी प्रोग्राम के designs को तो हासिल करने में काम्याब रहा लेकिन वो लवी में इस्तमाल होने वाले light weight Pratt & Whitney के PW-1120 turbofan engine को इस्तमाल नहीं कर सका और इसमें बड़े पैमाने पर light weight composite materials को produce करने की capacity की भी और बाकी aerodynamic designs के अलावा J-10 की जो type 1473 pulse Doppler fire control radar है तो वो भी इस्रेल की ELM-2035 Doppler radar पर अधारित है और कुछ reports दावा करते हैं कि चीन की इस type 1473 radar की detection range है वो करीब 100 से 120 km के आसपास है लेकिन एक Chinese Aerospace Observer और ऑफर एंड्रियस रुपेट द्वार लिखी कर ये किताब जिसका नाम ह अब एक चीन ने अब जो अपने J-10 में अपने स्वदी सी डेवलो एस टेंसरी के engine को इस्तमाल किया है तो उन इंजेंस में से कई सारे issues हैं जिसके वज़े से चीन का ये पूरा J-10 वाला प्रोग्राम ही रूपने वाला था और इसको लेकर ये कहा जाता है कि इस बात की ये एक दूसरी के सामने कहां पर टिकते हैं अलाकि टेक्निकली देखा जाए तो इन दोनों फाइटर की बीच कंपेरेजन नहीं बनता है लेकिन इने कंपेर इसलिए किया जा रहे है क्योंकि पाकिस्तान ने ये जेटन सी फाइटर खास तौर पर भारत के रफाल फाइटर क कर रहे हैं एक चीन और दूसरा पाकिस्तान वहीं रफाल फाइटर को भी वरतमान से वह में करीब आठ देशों के द्वारा ऑपरेट किया जा रहा है इस जेटन सी फाइटर ने पाकिसान और चीन वाली एक्सराइस के अलावा अभी तक किसी और जॉइन्ट एक्सराइज य कि पीछे का लॉजिक समझ में नहीं आता है क्योंकि पाकिसान के पास ओल्री एफ-16 फाइटर है जो कि इसी सिमिलर क्लास को सिमिलर जनरेशन का फाइटर है और उन्हें नहीं लगता है कि जो जेटन सी फाइटर है वो रफाल के जैसा बहतरी ने जबकि उनके यह गना थे कि पाकिसान को अपने प्रोजेक्ट आजम पर इंवेस्ट करना चाहिए और इपने एग्जिस्टिंग जीएफ-17 की कैपिपिलिटीस को बढ़ाना चाहिए बागी अगर आप इन दोनों फाइटर की बीच के टेकनिकल परामेटर भी लेते हैं तो ऐसे मामले पर भी रफाल फा लेकिन हाँ कुछ रिपोर्ट्स ये भी दावा करती हैं कि J10C में चीन का जो निया WS-10B इंजिन इस्तेमाल किया गया है तो वो आफ्टर बर्नर के साथ 144 कुलिन्यूटन तक की थ्रस्ट को जेनरेट करने में सक्षम है पर जैसे कि हम आपको पहले भी का कि चीन के जो ये W प्लू-10Series के इंजिन से उनमें कई तरह के इश्यूस भी पाए गए इसके लावा रफाल जो मायका जैसी शॉर्ट रेंज की मिसाइस को केरी करता है तो वो जेटन सी द्वारा के जाने वाली PL-89 मिसाइल की तुलना में कई जेनरेशन आ गए इसके अलावा अगर बात करें बियोंड वीजवर रेंज कॉमबैट की तो इसके लिए जेटन सी फैर्टर की जो रेडार है तो वो 1200 ट्रांस्मेटर रिसीवर मॉड्यूस के साथ आती है और ये बहुत बढ़ा नंबर है लेकिन अगर हम इसे देखते हैं जेटन सी में इस्तमाल होने वाले AL-31 इंजिन के स साथ और जैसे कि ऑन पेपर चीन अपने इस WS-10B इंजिन को लेके दावे करता है तो वहां पर ये कंडिशन बदल सकती है वहीं रफाल की जो एसे रेडार है तो वह 838 TR मॉड्यूस के साथ आती है और रफाल की जो रेडार से हैं वो टेक्लोजिकली सूपरियर मनी जाती है जिसकी डिटेक्शन रेंज करीब 200 किलो मिटर्स तक बताई गई है और ये फुली प्रोग्रामेवल है और इसके ओपन आकिटेक्चर की वज़े से इससे आसानी से अपग्रेड भी किया जा सकता है बाकि JTNC और रफाल दोनों के पास लगबग एक ही समान का रडार क्रॉस 15 जैसी बियोंड वीजवल रेंज मिसाइल को भी इस्तमाल करता है इसमें से पियल 12 की मारक शमता है 100 किलोमेटर जबकि पियल 15 की है 200 से 300 किलोमेटर यानि कि कमाल की लेकिन यह मिसाइल के तभी काम की है जब आप टागेट को लंबी दूर से डिटाइक कर पाएं और से सब्सक्राइब करने में सक्षम है और मेटियोर मिसाइल के कैपबिरिटी का अंदाजा अब इस बास से भी लगा सकते हैं कि इसे F-35 तक में इंटिग्रेट किया जाने वाला है और यह मेटियोर ही है जो कि रफाल फाइटर को कई माइनों में बढ़त देती है बाकि अगर बात करें Electronic Warfare Capabilities की तो JTNC के Electronic Warfare Suit के कीमत को कहीं ज्यादा बढ़ा देता है और इसे Indian conditions में पाए जाने वाले Threads को ध्यान में रखते हुए अपडेट भी किया गया है बाकि रही बात availability ratio के बारे में तो JTNC के जो availability ratio है उसके बारे में फिलाल अभी कोई जानकारी उप्रब्द नहीं है लेकिन जो रफाल फाइ वापिस आते हैं वीडियो की में टॉपिक पर तो एक बात तो तो तैह है कि पाकिस्तान ने जो जेट एंसी फाइटर्स खरीदे हैं तो वो एक तरह से Indian Air Force के रफाल फाइटर्स के जवाब में पाकिस्तान के desperate conditions में उठाया गया कदम था लेकिन दूसरा बड़ा करण ये भी है कि पाकिस्तान जिसके पास पैसे तो है नहीं अच्छे फाइटर्स खरीदने के लिए तो इसलिए संभावित रूप से पाकिस्तान ने अताय कि आओ कि वो जेट एंसी की फॉर्म में F-16 की फर्स्ट चीप कॉपी के साथ जाएगा हालनकि हम यह नहीं कि जेट एंसी बहु पी दिखाई इसलिए नहीं क्योंकि अच्छा फाइटर है बलकि इसलिए को कि पाकिस्तान के पास कोई और ऑप्शन है भी नहीं बागे चाइनिज कंपनी CAC ने जेएफ 17 और जेट एंसी दोनों को लगबग एक के साथ विक्सित किया है पर जैसे के हम देखे रहें कि जेए और हम जल्दी मिलेंगे नए एपिसोड के साथ तब तक के लिए जय हिंद जय भारत